प्यारे दोस्तों आप समी का स्वागत है आपकी अपनी यूट्यूब चैनल आरनेस एजुकिसन यूज में तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सीच जो भरती का जो डोक्यूमेंट वेरिफिकीशन है उसमें कौन-कौन से डोक्यूमेंट लगने हैं आप लोगों के बहुत सारे सवाल हैं तो पूरा वीडियो निवेदन करना चाहूंगा आप लोगों से इस पूरे वीडियो को आप लोग जरूर देखियेगा और दोस्तों आपका फिर भी कोई कन्फूजन बना रहता है तो दोस्तों कमेंट करके जरूर बताईएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके रखें तो दोस्तों देखिये यहाँ पर जो आपका CHO भरती है उसका दस्तावेज सत्यापन यानि की डोक्यूमेंट वेरिफिकेशन सिधे सिधे सब्दों में कहूं तो दोस्तों एक बार आपको पहले ओनलाइन सब्मिट करने होंगे सारे के सारे डोक्यूमेंट आपके दस्तावेज उसके बाद आप लोगों को जो निर्धारित 6 संभाग है उनमें अपने ओरिजिनल डोक्यूमेंट ले करके जाने है अपलोड कैसे होंगे, किस तरीके से होंगे, क्या कुछ अपडेट है पूरी जानकरी मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ तो complete जो वीडियो है, complete जो डिटेल है वो आप लोगों को यहां पर देखनी है और यह डाउनलोड मैं पहले से करके मैंने पढ़ लिया था कल ही ठीक है, तो मैं दुबारास इसको कर लेता हूँ, यह हो चुका है तो देखिए दोस्तो, 25 जनुवरी के जानकरी है कल साम को यह वेबसाइट पर आया है, अपडेट और इसमें देखिए, समीदा सियचो भरती 2020 हे तूदस्ताविश सत्यापनेट्सू आवशक दिशा निर्देश तो समस्त अभ्यारतियों को निम आनुसार वरणी दस्तावजमे से उनके आविदुट पत्र में उलेखित मोबाइल नमबर पर तो दोस्तो आपके मोबाइल पर एक समस आएगा, ठीक है उस समस पर एक लिंक होगा, उसके साथ आपको सभी मूल दस्ताविश और इनकी एक-एक प्रतिलिपी सव अस्ताक्षरिक दस्ताविश सत्यापन किसम अपने साथ अनिवार रूप से लेकर आएंगे तो दोस्तो पहली बात आपको मूल दस्ताविश औरिजिनल डोक्यूमेंट और उनकी एक-एक सेट, एक-एक फोटो कोपी, उन फोटो कोपीच पर आपके सिगनेचर होगे ठीक है, पहली बात तो ये है दूसरा दोस्तो आपको क्या-क्या अप्लोड करना है, विभाग द्वारा क्या कारवाई इस पर की जाएगी तो सबसे पहले जो अप्लोड होगा, आवेदन पत्र का प्रिंट और समीदा सियचो हेतु जारी एडमिट कार्ड तो दोस्तो आवेदन पत्र यानि कि आपका जो फोर्म है वो सबीदा सियचो यानि कि आपकी परिक्षा का एडमिट कार्ड कलर फोटो एव आईडी, एक कलर फोटो पी फोर साइज की जो आपको पे चिपकाते हैं वो और आपकी एक आईडी, आईडी में आप आधर कार्ड ले सकते हैं, पैन कार्ड ले सकते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस ले सकते हैं, कोई भी एक आईडी जो आपकी पैचान दरसाती हो वो लेना है धीक है second इसमें दिया गया है online upload किये गए दस्तावेज की सूची का print out एव undertaking सपत पत्र की सवस्ताट की दो दो परतियां अब देखें आपर online upload किये दस्तावेज की सूची का एक print out तो जो online आप दस्तावेज upload करेंगे उनका print out भी आपको चाहिए होगा और undertaking सपत पत्र की सवस्ताक्षर दो प्रतियां तो undertaking और जो सपत पत्र आप देंगे उनकी दो कोपी आपको बनानी है ठीक है उस पर खुद के sign होंगे upload किये गए समस्त मोल दस्तावेज ठीक है ये चीजें आपको करनी है जो जो आप document upload करेंगे वो आपको original रूप में भी लेखे जाने है ठीक है देखिए आवेदक द्वारा की जाने वाली कारवाई आवेदक को सभी दस्तावेज लाना अनिवार है ठीक है अब देखिए आपर विभाग द्वारा कारवाई राज के नरसिंग कोलेज राज के नरसिंग इसकोल स्टाव दौर आइडी चेक की जानी है ठीक है विभाग क्या करेगा ये आपकी आईडी चेक यह आपे करेगा दूसरा है दोस्तो बोनाफाइड सर्टिपिकेट यानि की मूल निवास प्रमान पत्र तो राजस्तान राज के सक्षम अधिकारी दुवारा निर्धारित परपत्र में जारी प्रमान पत्र परस्तूत करना होगा अब देखिए आपर भी भाग द्वारा क्या कुछ कह गया है अब इदक द्वारा राजस्तान राज्य का स्व्यम के पिता के नाम से जारी मूल लिवास प्रमान पत्र परस्तूत नहीं करने पर राजस्तान सरकार द्वारा दिये जने वाले आरेक्षन का लाब दे नहीं होगा बैद प्रमाण पत्र पस्तूत नहीं करने पर यह राजस्तान के भारे भार के अभ्यारतियों को अन्रिजट केटेगरी में सामिल किया जाएगा तो राजस्तान के जो बाहर के हैं भाई वो तो चनरल केटेगरी में सामिल होंगे इसमें कोई दोराई नहीं है लेकिन अगर राजस्तान के जो अभ्यारती हैं विसेश कर ये लड़कियों के लिए गले की फांस बन रहा है ये पॉइंट कि जो bonafide certificate है जो मूल निवास है क्योंकि after marriage यनकी साधी के बाद पती के नाम से ये मूल निवास बनता ना उनको sports कलाब मिलेगा ना उनको दिव्यांकता कलाब मिलेगा ये राजस्तान के बाहर क्या भ्यरतियों के लिए है तो उनको अन्रिजड में गिना जाएगा कास certificate जाती प्रमान पत्र तो अपनी जाती से सम्मंदित आपको कास certificate पेस करना होगा आवेदक दुआरा आरक्षन है तू रास्तान राजे तो जो कास certificate है वो पिता के नाम से आपके जाती डिफाइन होती है क्योंकि अगर मान लीजिए कोई गल्स है लड़की है किसी ने love marriage कर लियो किसी अधर कास्ट में तो उसकी जाती को हम डिफाइन नहीं कर सकते इसलिए जो जाती प्रमाण पत्र है अगर किसी लड़की ने साधी सुधा महिला ने जाती प्रमाण पत्र अपने husband का नाम का बना रखा है तो भाई वो नहीं चलेगा उनके लिए जरूरी है कि आपके पिता का नाम का जाती प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए ठीक है चोथा पॉइंट है दोस्तो OBC Non Criminal Certificate यह आपके पास होना चाहिए और OBC Non Criminal Certificate में एक अच्छी बात विभागने यहाँ पर यह की है कि एक वर्ष तक पुराना हो तो चल जाएगा लेकिन तीन वर्ष से ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए एक वर्ष से ज़्यादा पुराना है तो भी आपको एक सपत पत्र देना होगा ठीक है दोस्तो समझ गए होंगे OBC में जिनके पास जो कार्ष सर्टिपिकेट है वो अगर एक साल से ज़्यादा पुराना है और तीन वर्ष से कम है तो आपको एफिडेविट यहां पे लगाना पड़ेगा ठीक है अगला है MBC तो MBC में भी दोस्तो आपको अती पिछडा वर्ग का प्रमान पत्र नोन क्रीमिलियर तो देखिए आपर कार्मिक विभाग के परिपत्र में परनित प्रावध अनुसार रास्तान राज के सक्षम अधिकारी द्वारा जाती प्रमान पत्र OBC MBC विभाग के सर्कूलर दिनांग जून 2020 के अनुसार OBC प्रमान पत्र भी मानने है ठीक है तो देखिए आपर दोस्तों आप लोग देख सकते हैं और इसमें भी आपको पिता के नाम से जारी नवीन तम एक वर्ष तक पुराना या दिक तम तीन वर्ष तक सपत्र पत्र के साथ एक वर्ष अधिक पुराना जारी दस्ताविज परस्तूत नहीं करने पर उसको नारक्सित वर्ग में सामिल कर लिया जाएगा प्राप्तांकों के अधारपन तो OBC और MBC के लिए यह है कि अगर आपका काश सर्टिपिकेट एक वर्ष से ज़्यादा पुराना है तो और तीन वर्ष से कम है तो आपको एफिडेवेट देना होगा एक वर्ष से कम किसी का पुराना है तो उनको एफिडेवेट की आवशक्तर नहीं होगी ठीक है पांच नंबर पॉइंट आपका किलियर होगा चार पांच आप दोस्तों EWS का है तो EWS देखिए आपर गुनिस दो 2009 की जो प्रावधान है उसके अनुसार शक्षम अधिकारी द्वारा ये जारी होना चाहिए और इसमें आवेदब द्वारा अपने अरक्षन हेतू राश्टान राज के सक्षम अधिकारी द्वारा पिता के नाम से जारी प्रमान पत्र तो जो EWS का है वो भी पिता के नाम से राजस्थान का होना चाहिए तो वो आप पे इसमें आरक्षन का लाब आपको मिलेगा EWS certificate के बारे में जिन अभ्यारतियों ने form apply करते बक्त EWS category दर्साई थी कुछ time पे आपके पास certificate नहीं था अब आपने बनवा लिया है तो आपको EWS पेस्ट करना होगा साथ नंबर का जो point है दोस्तो TSP छेत्र के निवासी का तो यह यहां पर आपके पास होना चाहिए जो define किये गए थे आवेदक दुआरा अपने आरक्षन हेतु सम्मंदि सक्षम अधिकारी दुआरा पिता के नाम से जारी दस्तावित पस्तूत नहीं करने पर TSP छेत्र में निवासी का अधिकार समाप हो जाएगा और उन्हें नोन TSP में सामिल किया जाएगा मैला अभ्यारती यदि TSP छेत्र के व्यक्ति से जिसके पास TSP छेत्र का मुल निवास प्रमान पत्र उपलब्ध हो विवा करती है तो TSP छेत्र का लाब प्राप्त होगा परंतु विवा पुर्मान पत्र पुर्श्टूत करना होगा किन्तु जाती का लाब स्ट केवल रास्तान राजिक के शक्षम अधिकरी द्वारा पिता के नाम से जारी रास्तान राजिक परण पत्र देने पर दे होगा अब यह पॉइंट समझ दिएगा इसमें कहा गया है कि जो टीएस्पी का जो सर्टिपिकेट है दोस्तों वो 182018 को कुछ शेत्रों को टीएस्पी के नए एरिये भी साम्मिल किये गए थे उनकी अनुसार आपका होना चाहिए और इसमें कहा है कि आपका जो टीएस्पी का अगर आपके पास पिता के नाम से पिता के नाम से जारी अगर परमाण पत्न नहीं होगा TSP का तो आपको non TSP में सामिल किया जाएगा अगर TSP की कोई महिला ठीक है TSP छेतर के यानि TSP छेतर की जो महिला भ्यारती TSP छेतर के अभ्यारतियों से विवा करती है और उसके पास TSP का मोलनिवास प्रमान पत्रुपलब्ध है जिस अभ्यारती से वो साधी कर रही है तो उसको भी इसका लाब होगा तब ही होगा ठीक है किन्तु अगर अगर अधर स्टेट से है तो उसको S.C.S.T. का जो लाब है वो उसके लिए जाती प्रमान पत्र पेस करना होगा सहरिया के लिए भी है का है कि सहरिया में आपके पास होना चाहिए सहरिया का सर्टिपिकेट विभाप्रमान पत्र बताया गया है तो विभाप्रमान पत्र आपके पास होना चाहिए कुछ ऐसे अभ्यारती थे जिन्होंने 2019 में फोर्म भरा उसके बारे में तो इसमें देखिए यहाँ पर शक्षम अधिकारी दुवारा जारी विडो हैं तो आपके हस्बेंड का जिनकी डैथ हो गई थी उनका डैथ सेटिपिकेट मरत्यू प्रमान पत्र और जिनका तलाक है तलाक सुधा महिला हैं उनको शक्षम नाल्य दुवारा ज प्रमान पत्र ठीक है देखिए यहाँ पर का गया है जो विडो हैं उनके लिए मर्द्यू प्रमान पत्र और जो मर्दक व्यक्ति था उससे आपकी साधी का मेरी सरेटिपिकेट ठीक है और विचिन विवाहे तु माहने नालद्वारा जारी डिग्री प्रस्तूत नहीं करने पर उसके मूल प्रवरग अनारक्षित प्रवरग्रम उसके द्वारा प्रापतंकों के अधार पर सामिल किया जाएगा डिग्री मृत्यू की दिनांग आविदन की दिनांग से पूरु की होने चाहिए तो आविदन की जो डेट है ठीक है उससे पहले आपके पास विडो का आपके पास divorce का certificate होना चाहिए महिला भ्यारतियों के लिए, सीधी सीधी बात यह है, आवेदन की date से पहले आपके पास आपकी जो भी qualification है, वो complete होनी चाहिए, इसी तरीके से यह video or death, जो annual marriage का है, दाइवोर्स का वो है, ex-orisman, तो ex-orisman का दोस्तों आपका जो है, वो प्रमाणपत्र पेस करना पड़ेगा, ठीक है, पूरु सैनिकों को पी पी ओ की जो प्रती है, जो पी पी ओ है, पी पी ओ नमबर आते हैं, ठीक है, pension भोगियों के लिए, तो एक सर्विसमें को PPO नंबर पेस करना होगा इस स्पोर्स के लिए आपको दोस्तों स्पोर्स का सर्टिपिकेट पेस करना होगा सर्टिपिकेट पेस नहीं करेंगे तो आपको अलग वर्ग में सामिल किया जाएगा जितने परसंटेज आपके बन रहे हैं जिस वर्ग से आप हैं उसी में आपको सामिल किया जाएगा Disability Certificate यानि कि विकलांग प्रमान पत्र तो कार्मिक भाक्यादी सूचना के अनुसार या आपको पेस करना होगा आप दोस्तों इसमें जो Disability Certificate है वो सिर्फ 1 लेक का एक पैर का यही माना जाता है चिकेट सविभाग में तो विकलांग प्रमान पत्र आपके पास होना चाहिए 14 नंबर का जो पॉइंट है 10th Board Mark Seat और आपका जो है Certificate वो होना चाहिए आविदन की जनमतिति में अंतर होने पर मादमिक सिक्षा बोडंक तालिक अमुलेक्तिक जनमतिति के अनुसारी तो आपकी कहीं जनमतिति मिस्टिक है तो दस्वी की मारक सीट में जो आपकी जनमतिति होगी उसको ही यहाँ पर माना जाएगा ठीक है चोदा नमबर का, पंदरा नमबर में है, GNM, BSC Nursing, BSC Community Health, BAMS, Practition Court, तत्वा सम्तक्ष योगता, आपके जितनी भी भाई मारक सीट है, GNM की हो, चाहिए BSC Nursing की हो, ठीक है, चाहिए BMS की हो, उनकी Intercept की मारक सीट, उनकी सारी चीजें, आपके पास होनी चाहिए मारक सीट, ठीक है, यह आपके पास होनी चाहिए, सोला नमबर पे है, BSC in Community Health और BSC Nursing with Integrated Course, तो दोस्तों, अगर आपने CCH कर रखा है, या फिर BSC Nursing में जोड दिया गया था CCH, तो वो भी आपके पास होना चाहिए, देखिए, इसमें कहा गया है, जिना भैरतों के दुआरा, BSC in Community Health और BSC Nursing with Integrated Course in Community Community Health Course और BPCCHN, फ्रों इगनु का प्रवानपत्तु प्रुस्तुत किया जाते होना भैरतियों को पात्र माना जाएगा, तथा सीध्य नियुक्ति पर विचार किया जाएगा, जिनके पास CCH का है, और BSC के साथ जो Integrated ये Course जोड़ा गया था, CCH का वो है, तो उनको Direct Posting मिलेगी ठीक है दोस्तों, 17 नमबर का जो Point है, Valid Registration, ये बड़े काम की चीज है, ये बड़े काम की चीज है दोस्तों, इससे समझने की पूरी कोसिस करनी है, देखिए, Document Verification के समय, RNC, RBM का Registration, प्रमाणपत्र आविदन की अंतिम तिथी दिनाक 26.09.2020 तथा उससे पूर्व की देखिए, 26 सितंबर लास डेट थी, दोस्तों, तो आपकी जो RNC है, वो 26.09.2020 से पहले आपका Registration उसमें होना अनिवार्य था, ठीक है दोस्तों, इसके अलावा, उन्होंने कहा है, कि High Court में एक याची का लगी थी, याची का संक्या 13.2000 रिन्यान में, 2017 मंजु देवी बनाम राजस्तान राज में, तो 18 दिसंबर 2017 को एक कोड का डिसीजन आय था, उसमें समीदा सियचो भर्ती की दिनांक 10.11.2020 को आईजित परिक्षय तक दिनांक का मानने होगा, और इसी रसीद के आधार पर डोकुमेंट वेरिफिकेशन की दिनांक था, आरेंसी आर्बियम का पंजियन प्रमान पत्र प्रस्तूत यहाँ पे करना होगा, ठीक है, अब देखिए, इसमें कहा गया है दोस्तों 26.2020 से पहले या तो रेजिस्टेशन हो, या जो आपकी 10.11.2020 को जो आपकी परिक्षय थी, उससे पहले आपके पास आपका रेजिस्टे परिदरों पत्र आविदन के अंतिन 3 तिति दिनाग, चब्वीस नो 2020 तक या उससे पूर्व थीति का प्रस्तूत किया जाना आवशक है, परंतोर यदी रजिस्टेशन परमान पत्र हो चिति के बाद की दिनाग को जारी होगी होगा है, तो रजिस्टेशन परमान पत्र के स 26.9.2020 तक या उससे पूर्व की RNC, RBM के आविदन प्रस्तूत करने की रसीद यहाँ पर प्रस्तूत करनी होगी तथा पी राजस्तान उच्छ न्याले जोद्पूर बेंच में याची का 13.299 में ओबलिक 2017 मंजु देवे अन्य बनाम राजस्तान राज्य में दिनांक 18.12.2017 में पारित निर्ण के परिपेक्ष में आरण सी आरबीम मैं आविदन प्रस्तूत करने के दिनांक समीजा समीदा सियचो फर्थी 2020 की दिनांक 10.11.2020 क्वाजित परिकश्य दिनांग तक का मानने होगा और इसी रसीद के आधार पर डोक्यमेंट वेरिफिकेशन के दिनांक तक आरण सी आरबीम का प्रस्तूत परिप करना होगा अब देखिए दोस्तों लास्त का जो प्रॉइंट है वो ये है पहली बात तो 26 नो 2020 से पहले का हो ठीक है यानि कि आविदन के डेट से पहले का हो दूसरी बात जो कोड का एक डिसीजन था मंजु देवी बनाम रास्तान राज्य और अन्य उसमें ये कहा गया था कि आपकी जो परिक्षा थी भाई दस नौवंबर को दस नौवंबर से पहले अगर आपने आरेंसी के लिए अपलाई कर दिया था और वो रिसिप्ट आपके पास है तो भी आपकी आरेंसी को वैलिड माना जाएगा ठीक है सीधे सीधे सब्दों में बात ये है या तो 26 नो 2020 से पहले आपका रिस्टेशन हो आरेंसी में या फिर आपका 10 नौवंबर 2020 से पहले आपने आरेंसी में अपलाई कर दिया था रिस्टेशन के लिए वो हो दोनों इस्तुति में आप लोग वैलिड हैं आप लोग इलेजीबल हैं ठीक है ये आपके डाक्यूमेंट पारी हैं ठीक है अब दोस्ट इसमें क्या कुछ का गया है तो आपको कर विचारी सुची में सामिल अभ्यरत्यों के दुआरा आवधेन पत्र में उलेकती दस्तावां को अंलाई सब्मिट है तो लिंक को प्लब्द करवाय जाए गया अब बेस्तावेशन को अभिभिके दस सपत पत्र की दो परतियां लेकर दस्ताविज प्रमानी करन के समय भाई जो आप अप अपलोड करेंगे वो के वो आपको लेकर करके जाने है ठीक है सपत पत्र की दो परतियां लेनी है और अंडर्टेकिंग की दो और जो आपके डोक्यूमेंट आप अपलोड करेंगे उनकी एके-एक प्रति लेनी है, ठीक हैim, दस्तावीज प्रमानी कर्म के समें इस सूची पर आवशक संसुधन के पस्चात, भेरिफायर युअ अभ्यरती अस्थासर करेंगे, ठीक है, हस्थाक sortir एक प्रति भेरिफायर अपने पास रखेगा, परन्तु दूसरी प्रतिय अभ्यर्तिय अपने साथ ले जा सकेगा दस्ताविज वेरिफिकेशन के समय वेरिफायर द्वारा समझ दस्ताविज का भोतिक सत्यापन कर सेव कर फ्रीज कर दिया जाएगा तो यहां पर आप उन्होंने काहा है